नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है हरीश और आप देख रहे हैं Electronics Verma. तो दोस्तों देखिए, हमारे पास ये कुछ मॉड्यूल कार्ड हैं। इसके अंदर जो है दोस्तों, मेरे पास सबसे ज़्यादा जो कमेंट आते हैं वो आते हैं इसके अंदर कि battery Problem को लेके, यानी कि battery Problem को लेके ये बहुत ज़्यादा मेरे पास कमेंट आते हैं कि सर इसके अंदर हमारी जो battery है वो बैकअप नहीं दे पाती, या हम इसके अंदर यूएसबी को लगा देते हैं तो यूएसबी जो है हमारी प्ले नहीं होती और बार-बार ड्रॉप करती रहती है। तो देखिए, मैं आपको ये बत-, ये बताऊंगा कि आप अपना जो ये मॉड्यूल कार्ड है किस तरीके से चेक कर सकते हैं। और देखिए सारे मॉड्यूल कार्ड के अंदर चेक करके दिखाऊंगा किस तरीके से इसके अंदर हम Problem को सॉल्व कर सकते हैं और कैसे चेक कर सकते हैं कि हमारी चार्जिंग जैक के अंदर Problem है या हमारा जो Module है, अ, जो हमारा battery है उसके अंदर Problem है। तो देखिए, हम सबसे पहले मैं ये वाला Module ले लेता हूँ। अब देखिए यहाँ पर जो मैंने ये चार्जिंग जैक लगाया, ये देखिए, अब यहाँ पर देखिए जो रेड एलईडी है वो देखिए जो प्रॉपर ग्लो होना चाहिए वो नहीं हो रहा है इसके अंदर। ये देखिए ब्लिंक कर रही है। ब्लिंक क्यों कर रही है? क्योंकि जब तक इसके अंदर हम battery को नहीं लगाएंगे तब तक ये एलईडी इसी तरीके से करेगी। अगर आपको ये एलईडी जो है इस तरीके से Problem करती है तो आप समझ जाना कि जो आपकी battery की वायर है वो लगी हुई नहीं है। अब देखिए ये ल-, ये जैसे ब्लिंक कर रही है, अब मैं देखिए ये हमारा battery है। अब देखिए इस battery की वायर को मैं जैसे ही लगाऊंगा तो ये देखिए जैसे एलईडी ग्लो हो रहा है, ये, ये देखिए ये एलईडी ग्लो हो रहा है। देखिए battery की वायर जैसे ही लगाऊंगा ये देखिए एलईडी सही हो गई, यानी कि अगर battery की वायर हटी रहेगी तो ये एलईडी इस तरीके से करेगी। तो यहाँ पर आपने एक ये, ये Problem तो देख लिया। अब इस कार्ड को आप चेक कैसे कर सकते हैं? कभी-कभी क्या होता है कि हमारे मॉड्यूल कार्ड में जो वो battery चार्ज ही नहीं होती। अब battery चार्जिंग के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पर देखिए Multimeter मैंने ले रखा है। अब देखिए Multimeter को मैं डीसी की रेंज में कर देता हूँ। तो हमें सबसे पहले यहाँ पर क्या चेक करना है कि जो हमारा मॉड्यूल कार्ड है उसके अंदर जो battery है उसकी battery की चार्जिंग वोल्टेज यहाँ पर आ रही है नहीं आ रही है। तो यहाँ पर देखिए चार्जिंग वोल्टेज को मैं चेक करता हूँ इस मॉड्यूल कार्ड के अंदर। अब ये देखिए हमारा ये मॉड्यूल कार्ड है, तो यहाँ पर जो रेड वाला कनेक्टर होता है वो हमारा battery का होता है, वाइट वाला हमारा स्पीकर का होता है। तो यहाँ पर देखिए इस तरीके से मैंने मॉड्यूल कार्ड को चेक करा और यहाँ पर जो हमारे Module battery चार्ज करने के लिए इस मॉड्यूल कार्ड के अंदर जो वोल्टेज आ रही है, तो इस तरीके से ये मॉड्यूल कार्ड आप चेक कर सकते हैं। अब देखिए, अब देखिए मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, ये दूसरे वाला मॉड्यूल कार्ड ले लेता हूँ। देखिए ये वाला मॉड्यूल कार्ड ले लिया मैंने। अब देखिए इसके अंदर कैसी Problem होगी मैं आपको दिखाता हूँ। अब ये देखिए मैंने चार्जिंग जैक इसके अंदर लगाया, ये देखिए इसके अंदर एक बार एलईडी ग्लो हुई फिर बंद हो गई, यानी कि अब जली नहीं रही है। इसके अंदर क्या होगा, अब देखिए जैसे ये battery है, अगर ये battery का मैं कनेक्टर इसके अंदर लगा भी दूंगा तो भी ये एलईडी हमारी कभी ग्लो होगी कभी नहीं होगी।
ये देखिए Battery मैंने लगा दी है यहाँ पर, लेकिन फिर भी एलईडी नहीं जल रही। क्यों नहीं जल रही? अब मेरे को क्या करना होगा, एक बार चार्जर को यहाँ से निकालना होगा। ये देखिए चार्जर निकाला और चार्जर को जैसे ही मैं दोबारा कनेक्ट करूँगा तो हमारी जो एलईडी है वो ग्लो हो जाएगी। देखा आपने, पहले एलईडी ग्लो नहीं हो रही थी, मैंने Battery को निकाला, लेकिन Battery को लगाने के बाद भी एलईडी ग्लो नहीं हो रही। क्यों? क्योंकि इसके अंदर क्या होता है, चार्जर को एक बार बाहर आप निकालोगे और दोबारा जब लगाओगे तो Battery आपकी जो है जो शो कर देता है, यहाँ पर जो मेन आईसी है वो शो कर देता है Battery को, और जो चार्जिंग जो होना चालू हो जाता है। अब यहाँ पर क्या होगा, देखिए Battery को मैं निकाल देता हूँ। अब यहाँ पर आप इस चीज़ को कैसे चेक कर सकती हो कि ये हमारा मॉड्यूल कार्ड जो है, कभी-कभी क्या होता है कि Battery की वोल्टेज ही चार्जिंग वाली नहीं जा रही होती है, हमारा मॉड्यूल कार्ड चलता नहीं है। यहाँ पर तो हम देखिए वोल्टेज को चेक करते हैं। अब देखिए मॉड्यूल कार्ड है हमारा। अब देखिए यहाँ पर मैंने चार्जिंग लगा दिया, यहाँ पर हम Battery की वोल्टेज चेक करते हैं। तो यहाँ पर देखिए Battery की वोल्टेज आ रही है हमारी चार वोल्टेज, यानी कि फोर वोल्टेज से हमारी Battery चार्ज हो जाती है और मॉड्यूल कार्ड के अंदर उतनी ही वोल्टेज जा रही है। तो यानी कि ये जो मॉड्यूल कार्ड है हमारा, ये मॉड्यूल कार्ड बिल्कुल सही है। अब देखिए ये वाला, अब मैं ये वाला मॉड्यूल कार्ड आपको दिखाता हूँ। अब देखिए ये वाले मॉड्यूल कार्ड के अंदर मैं यहाँ पर पावर लगाता हूँ और इसको भी चेक करके दिखाता हूँ। तो ये देखिए मैंने लगाया यहाँ पर, इसके अंदर देखिए दोनों ही एलईडी जो है ग्लो हो रही है। अब इसके अंदर एक एलईडी ग्लो होना चाहिए ऑन होने के लिए। यहाँ पर देखिए ये ऑफ हो गया, ये हमारा ऑन हो गया। तो ऑन होने के बाद यहाँ पर दोनों ग्लो हो जाती है। अब देखिए मैंने इसे ऑफ कर दिया तो हमारी रेड एलईडी ग्लो हो रही है। तो इस वाले मॉड्यूल के अंदर क्या है दोस्तों कि इस वाले मॉड्यूल के अंदर आपकी एलईडी जलती ही रहती है, चाहे आपकी Battery लगी हो या ना लगी हो। लेकिन यहाँ पर जो है Battery चार्जिंग के लिए वोल्टेज आप चेक कर सकते हैं, वो वोल्टेज इसके अंदर यहाँ पर शो हो जाती है। अब देखिए मैं यहाँ पर वोल्टेज को चेक करता हूँ कि हमारी जो चार्जिंग वोल्टेज है वो यहाँ पर आ रही है नहीं आ रही है। तो देखिए यहाँ पर भी हमारी चार्जिंग वोल्टेज पूरी आ रही है। तो इस तरीके से जो है आपके जो मॉड्यूल होते हैं होते हैं उसको आप चेक कर सकते हो इस तरीके से कि यहाँ पर जो मॉड्यूल है हमारा उसके अंदर जो है यहाँ पर जब हम चार्जिंग लगाते हैं तो यहाँ पर जो Battery की सप्लाई जब तक नहीं आएगी, जब तक यहाँ पर Battery की सप्लाई प्रॉपर नहीं होगी तो हमारा जो मॉड्यूल है वो Battery को चार्ज नहीं करेगा। और ये जब तक आपकी Battery चार्ज नहीं होगी तो देखिए क्या क्या प्रॉब्लम आएगी। इसके अंदर Battery चार्ज नहीं होगी तो आपका यूएसबी नहीं चलेगा, यूएसबी बार बार ड्रॉप मारेगा और जो सॉन्ग है जैसे ही आप वॉल्यूम को फुल करेंगे वो ड्रॉप मारता रहेगा। और दूसरा उसके अंदर क्या होता हो सकता है कि अगर वोल्टेज आ रही है तो आपकी Battery ख़राब होगी। तो ये चीज़ याद रखें कि Battery की प्रॉब्लम हम इसी चीज़ से ही सॉल्व कर सकते हैं। पहले वोल्टेज को चेक करें, अगर वोल्टेज प्रॉपर है, आपके मॉड्यूल कार्ड के अंदर वोल्टेज प्रॉपर आ रही है तो इसका मतलब यह है कि आपकी जो Battery है वो ख़राब हो चुकी है। तो इस तरीके से आप जो है सारे मॉड्यूलों को चेक कर सकते हैं और आप जो है अपनी प्रॉब्लम को खुद सॉल्व कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो अगर अच्छी लगी हो इसे लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना और बेल के आइकन को ज़रूर दबाना, क्योंकि मैं आगे भी आपके लिए ऐसी ही वीडियो लाता रहूँगा।